हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरे YouTube channel touch exam में फिर से एक बार स्वागत है। आशा है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। देखिए, जो भी candidate, girls candidate Ranchi women's के लिए, वोमेंस कॉलेज के लिए इलेवेंथ क्लास में एडमिशन के लिए फॉर्म भरे थे डियर स्टूडेंट, उन सभी का यहाँ पर फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट आउट हो चुका है। ठीक है, first provisional list out, out हो चुका है। उसके साथ साथ यहाँ पर एडमिशन भी यहाँ पर चालू है जिनका फर्स्ट लिस्ट में नाम है। ठीक है, यानी कि जो भी कैंडिडेट का यहाँ पर लिस्ट में नाम है उन वो भी यहाँ पर एडमिशन कंप्लीटली ले सकते हैं। हम इस वीडियो में पूरी तरह से बात करेंगे कि एडमिशन लिस्ट आप यहाँ पर कहाँ से देखेंगे, यानी कि आपका सिलेक्शन हुआ है कि नहीं, आप अपना नाम कहाँ से देखेंगे, उसके साथ साथ एडमिशन कैसे लेंगे वो भी हम इस वीडियो में बताएंगे। उसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जो कि एडमिशन से पहले आपको इस वीडियो को कंप्लीटली देख लेना पड़ेगा, तभी आप एडमिशन लीजिएगा, नहीं तो बाद में दिक्कत हो सकता है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले इनका सिलेक्शन लिस्ट देखने के लिए इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आना पड़ेगा, जिनका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, या तो आप खुद से इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ सकते हैं। जैसे ही आएंगे आप यहाँ पर नीचे आएंगे डियर स्टूडेंट, नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, intermediate of arts science commerce admission selection list. ठीक है, आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। इनका लास्ट डेट जो था एडमिशन का फॉर्म भरने का वो सत्ताईस सात दो हज़ार बाईस तक था। ठीक है, यानी कि सत्ताईस जुलाई दो हज़ार बाईस तक। ठीक है, आप देखिए यहाँ पर उनतीस तारीख का इसका प्रोविजनल लिस्ट आ चुका है, डेट को अपडेट कर दिया। आप यहाँ पर देख लीजिए जो आपका फर्स्ट लिस्ट हुआ आया है वो उनतीस जुलाई दो हज़ार बाईस को आया है। इनका जो लास्ट डेट है dear student first selection list में ऑनलाइन मोड से एडमिशन होगा वो तीस तारीख से लेकर छः अगस्त तक लास्ट डेट है। ठीक है, उसके बाद आपका सेकंड सिलेक्शन लिस्ट जो आएगा वो आपका अभी डेट दे दिया है आठ अगस्त को आ जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर नीचे करेंगे, उसके बाद यहाँ पर देखिए कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, हम इसको बाद में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका सिलेक्शन लिस्ट है इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट्स, ठीक है, first selection list, intermediate of commerce, intermediate of science. Selection list को डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहाँ पर तीनों में जो भी, जैसे कि आप आर्ट्स के कैंडिडेट हो जिसमें क्लिक करेंगे, कॉमर्स के यहाँ, साइंस के यहाँ। ठीक है, एग्जांपल के लिए मैं साइंस का क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन देगा, डाउनलोड क्लिक करिएगा, उसके बाद ओपन हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है स्टूडेंट, मैं सब चीज़ आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है Ranchi women's college Ranchi intermediate of science provisional selection list. ठीक है, एडमिशन नोटिस कुछ दिया हुआ है जो कि मैं आपको बताऊंगा, देख आप समझ लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हम अगर बात करते हैं कट ऑफ का, तो फिर आईएससी के लिए कट ऑफ जो इस बार गया हुआ वो 83.40 गया हुआ है। ठीक है, देखिए यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर लिखा हुआ है, सीरियल नंबर लिखा हुआ है, name of applicant, father name, category और मार्क्स। ठीक है, देखिए जितने भी कैंडिडेट का यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट में नाम है डियर स्टूडेंट, वो सभी लोग एडमिशन ले सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। ठीक है, आपको मैं बता दूं, सबसे पहले आप सिलेक्शन लिस्ट में आएंगे, आपका एग्जांपल के लिए मान लीजिए नाम है आपका रानी, ठीक है, तो आप यहाँ पर R A N I search करेंगे। ठीक है, जैसे ही सर्च करेंगे डियर स्टूडेंट, रानी कुमारी मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ एग्जाम्पल के लिए। ठीक है, अब मैंने जैसे ही सर्च किया तो देखिए रानी कुमारी मेरा नाम एग्जाम्पल के लिए, तो देखिए यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो आपको दिखा दिया, आपका नाम, फादर नेम और यहाँ पर कटअप। ठीक है, अपना एप्लीकेशन नंबर जो प्रिंट आउट निकालेंगे उससे अपना नाम और फादर नेम मिला लीजिएगा, कंफर्म हो जाएगा। यहाँ पर देखिए तीन रानी कुमारी, आप यहाँ पर ये ऑप्शन पे आप जाकर यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। ये तीनों रानी कुमारी, क्लियर है। तो इस तरह से आप अपने यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट को सर्च कर सकते हैं बहुत ही ईजी तरीका से। अगर हम साइंस में बात करें टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट है वो अलग अलग दिया हुआ है, इसलिए यहाँ पर बता नहीं सकते। कैटेगरी वाइज यहाँ पर दिया हुआ है, कोई दिक्कत की बात नहीं। ओबीसी का यहाँ पर दिया हुआ है, उसके बाद यहाँ पर आपका एस सी एस टी का दिया हुआ है, ठीक है। तो अपने हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए सिलेक्शन लिस्ट यहाँ पर डाउनलोड हो गया। इसी तरह से हम मान लीजिए कॉमर्स का डाउनलोड करना है तो यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे, फिर ये भी हमारा डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये इंटरमीडिएट ऑफ कॉमर्स का है, क्लियर है। उसकी उसी तरह आर्ट्स का डाउनलोड करना है तो क्लिक करके यहाँ पर डाउनलोड कर लेंगे, जो कि बहुत ईजी तरीका से डाउनलोड हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट्स का है, ठीक है। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, मैं आपको बता दे रहा हूँ, काफ़ी जल्दी जल्दी आपको बता रहा हूँ क्योंकि देखिए वीडियो ना लंबा हो जाए इसके लिए, ठीक है। देखिए एडमिशन लेने से पहले इस वीडियो को कंप्लीटली अच्छी तरीके से देख लीजिए स्टूडेंट, ताकि आपको दिक्कत ना हो। देखिए लिखा जा रहा है all applicant are inform the admission process will be conduct online, ठीक है। आपका एडमिशन जो होगा वो पूरी तरह से ऑनलाइन होगा, आपको कॉलेज कैंपस नहीं जाना है कोई भी तरह का एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। ये बात आपको ध्यान होना चाहिए कि आपको कॉलेज कैंपस नहीं जाना है एडमिशन के लिए। उसके बाद बोल रहा है now online provisional admission for class eleven session आपका बाईस से चौबीस है, will be proposed as per following guideline and steps, ठीक है। Display of first selection list आपका आया है उनतीस जुलाई 2022 को आ गया, जैसा कि ये बोले थे, ठीक है। अब यहाँ पर लास्ट डेट है जो ऑनलाइन प्रोविजनल एडमिशन लेंगे। प्रोविजनल मतलब होता है कि आप ऑनलाइन एडमिशन ले लीजिए, फिर बाद में आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे तो रोल नंबर आपको कॉलेज दे देगी, तब आपका फाइनल एडमिशन हो जाएगा। तो प्रोविजनल पहले आपको लेना पड़ेगा, फी पे करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो अपडेट होगा, ठीक है। देखिए तीस सात दो हज़ार बाईस से यानी सी यानी कि आज से आप एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद छः अगस्त दो हज़ार बाईस लास्ट डेट रखा गया एडमिशन के लिए। ये बात फिर से मैं बोल रहा हूँ, तीस तारीख से छः तारीख तक आपको डेट दिया गया, इसके बाद आपको कोई डेट नहीं दिया जाएगा, आप कुछ भी कर लो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दूसरे को चांसेस दिया जाता है, ठीक है। क्या क्या इन्फॉर्मेशन है मैं आपको शॉर्टकट में बता दे रहा हूँ। यहाँ पर बोला जा रहा है provisionally admission for class eleven will be purely on the selection list. जो भी एडमिशन होगा वो प्योरली आपका सिलेक्शन लिस्ट के बेसिस पे हुआ है, जो कि कमिटी के तरफ से निर्धारित किया गया है सिलेक्शन लिस्ट, और आपको कॉलेज के वेबसाइट में दिया गया है। कॉलेज का जो आप एडमिशन लेंगे डियर स्टूडेंट वो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे ले सकते हैं, जैसे कि ये बता दिया है। दूसरा है provisional admission will be online through the college website, ठीक है। देखिए प्रोविजनल एडमिशन क्या होता है, कुछ भी नहीं होता, आप सुनिए, एक तरह का एडमिशन फ़ी आपको पे करना है, एडमिशन फ़ी पे करिएगा, उसके बाद आपको कॉलेज जाना है, कॉलेज में आपको डॉक्यूमेंट सारे वेरीफाई करवाने हैं, डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा लेंगे तो ये आपका कंप्लीट एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। तो प्रोविजनल मतलब उस वो एडमिशन नहीं होता है, आपको यहाँ पर फ़ी पे करना है, ठीक है। थर्ड में है Student will be submit fee online as per the payment direction given below, ठीक है। बोल रहा है कि जो भी पेमेंट आपका दिया गया है वो आप यहाँ पर online application fee submit, admission fee online payment कर लेंगे, उसके बाद ही ये कंफर्म होगा। फोर में बोला जा रहा है student will keep all the original certificate with their her which upload on the college website. जो भी कॉलेज वेबसाइट में जो अपलोड किए थे एडमिशन के टाइम, फॉर्म भरने टाइम, वही सब आपको ऑनलाइन रखना है। While filling of online admission form class eleven along with the original school leaving certificate, character certificate और आपका कास्ट, आपका marksheet, Aadhaar card, caste and income if applicable, ठीक है। जो जो डॉक्यूमेंट ये बोले हैं आपको, जैसे कि आपका, आपका एग्जांपल के लिए स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट ओरिजिनल चाहिए, कैरेक्टर सर्टिफिकेट ओरिजिनल चाहिए, माइग्रेशन, माइग्रेशन जो जैक बोर्ड वाले हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर माइग्रेशन नहीं देना है। जो सीबीएसई वाले हैं स्टूडेंट या फिर आईसीएसई से पास हुए हैं गर्ल्स स्टूडेंट, वो सभी को माइग्रेशन देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बोला जा रहा है कि मार्कशीट चाहिए ओरिजिनल वेरिफिकेशन के लिए, आधार कार्ड, कास्ट और इनकम अगर आप यहाँ पर रिजर्वेशन का लाभ लिए हैं तो, ठीक है। फिफ्थ में बोला एडमिशन will be confirm. देखिए कंफर्म तभी होगा only after the intensive physical verification of the document certificate by the college authority, ठीक है। जब कभी आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लिया जाएगा, फिजिकली आप कॉलेज में जाकर करवाएंगे कॉलेज अथॉरिटी के सामने, तभी आपका ये कंफर्म माना जाएगा एडमिशन को, ठीक है। This information will be duly communicated to the concern student by the college later on through any suitable electronic media, college website, newspaper etcetera, ठीक है। बोल रहा है कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का आपका होगा प्रक्रिया, एडमिशन अभी आप प्रोविजनली ले लीजिए स्टूडेंट, अब आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रक्रिया होगा उसके लिए आपको बाद में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, कॉलेज के वेबसाइट या न्यूज़पेपर में बता दिया जाएगा, जो कि आप देखते रहिएगा अपडेट। नहीं तो वैसे भी आपको वीडियो बना देंगे कि कब आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है। वैसे आप अपने अपडेट के लिए वेबसाइट पे अपडेट रहिएगा, ठीक है, नहीं तो फिर हम वीडियो वैसे भी बना के आपको दे देंगे, ठीक है। देखिए, If any student fail to submit the original document upward and for verification, her admission will be cancelled and her fee will not be refunded. बोला जा रहा है देखिए अगर कोई स्टूडेंट यहाँ पर एडमिशन ले लेते हैं प्रोफेशनली और वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कॉलेज में नहीं दे पाते हैं वेरिफिकेशन के जब होगा उस टाइम, उसका यहाँ पर एडमिशन को कैंसिल कर दिया जाएगा और फी भी उसको वापस नहीं किया जाएगा, ये फाइनली बोल दे रहे हैं, ठीक है। सेवन बोला जा रहा है if any student found present fake और फॉरगेट डॉक्यूमेंट। बोला जा रहा है कि देखिए किसी भी तरह का फेक और यहाँ पर किसी तरह का डॉक्यूमेंट आपका पाया जाता है तो यहाँ पर किसी भी आपको देखिए यहाँ पर आपका आ, को कंप्लेन किया जा सकता है, कोई भी सिविलियन एक्शन यहाँ पर लिया जा सकता है स्टूडेंट और पेरेंट्स के रिगार्डिंग, ठीक है। यही बात आपको फिर से मैं बता रहा हूँ, आप देखिए किसी तरह का फेक डॉक्यूमेंट यहाँ पर नहीं दीजिएगा, नहीं तो फिर अगर पता चलेगा कि आपका फेक डॉक्यूमेंट है जांच में तो फिर आपका जो भी होगा यहाँ पर कंप्लेन हो जाएगा आपके ऊपर, आपका ऊपर और यहाँ पर गार्जियन के ऊपर, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। एट में candidate have no claim admission once the last date over. अगर लास्ट डेट ओवर हो जाता है, जैसे कि आपका तीस तारीख लास्ट डेट रखा, सॉरी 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 तीस आपका आठ छः तारीख आपका लास्ट डेट रखा गया, तो छः तारीख के पहले आप अपना एडमिशन ले लीजिए ऑनलाइन, नहीं तो फिर आपका जो लास्ट डेट ऑफर हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पर कुछ भी नहीं कर पाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बात है वो भी देख लीजिए। इंटरमीडिएट नामांकन चयन हेतु सिलेक्शन लिस्ट पूर्णतः औपबंधित औपबंधिक है, ठीक है, यानी कि पूरी तरह से वैलिड है, ठीक है। दूसरा, इस लिस्ट में चयनित छात्रों को तीस सात से छः आठ दो हज़ार बाईस तक ऑनलाइन लिया जाएगा एडमिशन, ठीक है, यानी कि तीस तारीख से छः तारीख तक आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं और वही सब यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट दिया गया है। अगर किसी तरह का दिक्कत होता है तो देखिए यहाँ पर ईमेल आईडी लिखा हुआ है, ये आपका ईमेल आईडी रांची इंटर आर्ट्स के लिए है और साइंस और कॉमर्स के लिए उनका, उनका जो पीडीएफ है सिलेक्शन लिस्ट उसमें दिया गया है। किसी भी तरह का दिक्कत है आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं बारह बजे से तीन बजे के बीच, ये आपको पूरी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से जो भी कैंडिडेट होंगे आर्ट्स साइंस कॉमर्स अपना अपना लिस्ट देख लीजिएगा और उसी तरह से यहाँ पर एडमिशन लीजिएगा, ठीक है। देखिए लिस्ट देख लिए, उसके बाद यहाँ पर क्या करिएगा, आपका अगर नाम है तो यहाँ पर आप सिंपली स्टूडेंट लॉगिन का एक ऑप्शन दिख रहा है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है एडमिशन के लिए, ठीक है। एडमिशन के लिए यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए जब फॉर्म भरे होंगे तो मोबाइल नंबर और पासवर्ड आपको पता होगा कि कौन-कौन सा डाल के आप लॉगिन किए होंगे, अपना एकेडमिक डिटेल भी, उसका बेसिक डिटेल और फी पेमेंट किए होंगे एडमिशन रजिस्ट्रेशन के लिए। तो अब आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है मोबाइल नंबर और पासवर्ड के साथ, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा साइन इन मी, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है साइन इन मी, आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पर साइन इन में क्लिक करेंगे आपका लॉगिन हो जाएगा और वहाँ पे एक एडमिशन आपका अगर सिलेक्शन हो गया होगा तो टेक एडमिशन का एक कॉलम होगा, ठीक है। एडमिशन फ़ी पेमेंट का आपको कॉलम होगा, आप वहाँ पर जाकर अपना एडमिशन फ़ी पे कर दीजिएगा, ठीक है। देखिए आप पहले आपको क्या करना है फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये बात ध्यान रखिएगा, जिनका लिस्ट में नाम है डियर स्टूडेंट फर्स्ट लिस्ट में, वो क्या करिएगा छः तारीख तक, ठीक है, तीस तारीख से याद से स्टार्ट है, छः अगस्त दो हज़ार बाईस से पहले, ठीक है, आपको यहाँ पर ऑनलाइन यहाँ पर मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है, जैसे कि पहले आप लॉगिन किए होंगे, या फिर साइबर कैफ़े में जाकर आप करवा सकते हैं जहाँ से करवाए होंगे, ठीक है। हम आपको प्रोसेस बता दे रहे हैं, फिर से आप समझ लीजिए, ठीक है, इसीलिए मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। आप पहले इनका ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर सबसे नीचे आएंगे, यहाँ पर एक आपको क्लिक here का ऑप्शन होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा ऊपर करिएगा, आप यहाँ पर एक ऑप्शन होगा स्टूडेंट लॉगिन का, आपको इस, इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर और पासवर्ड मांगा जा रहा है, जो कि आपको पता होना चाहिए, ईमेल आईडी भी आपको गया होगा, और वही आपको यहाँ पर डाल के साइन इन मी करके क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका पेज यहाँ पर खुल जाएगा। खुलने के बाद स्टूडेंट आपको क्या करना है, एडमिशन वाला में एडमिशन फ़ी पे कर देना है। एडमिश-, एडमिशन फ़ी पेमेंट का एक ऑप्शन होगा, आपको फ़ी पे करके यहाँ पर रिसिप्ट जो निकलेगा उसको रख लेना है। फिर आपको बाद में यहाँ पर कॉलेज की तरफ से, अ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको को, आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा कि आप लोग सभी लोग जिनको जो भी प्रोविजनली एडमिशन ले लिए हैं ऑनलाइन, ठीक है, फ़ी पेमेंट कर दिए, वो सभी लोग कॉलेज कैंपस में आके डॉक्यूमेंट अपना वेरिफिकेशन करवा ले, ठीक है। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है, फिर वहाँ पर कॉलेज में ही आपको रोल नंबर दे दिया जाएगा। तो जैसा अपडेट रहेगा, जो भी अपडेट रहेगा मैं आपको बताऊंगा। अभी तक के लिए यही अपडेट था कि आपका सिलेक्शन लिस्ट आ गया, फटाक से जाइए और अपना एडमिशन ले लीजिए जितना जल्दी हो सके, ठीक है। आपका लास्ट डेट फिर से मैं बता दे रहा हूँ छः अगस्त दो हज़ार बाईस है, क्योंकि लास्ट डेट तक आपको नहीं पूरा करेंगे तो फिर आपका एडमिशन को कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है।
इस वीडियो में इतना ही। यहाँ पर आपको कोई तरह का परेशानी होता है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करिएगा, मैं आपकी पूरी सहायता करने की कोशिश करूँगा। तो thanks for watching, have a nice day.